आईए भक्तों आज हम शनी महराज के बारे में जानते हैं उनका गुर्ण गान करते हैं जै जै शनी देव महराज की जै सुर्य और छाया के ये ललना शनी देव भगवां सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा करजा सुनो रहा हूँ कथा में निति सुनो लगा कर गया सोरे और छाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते है शनी देव कि कथा सुनाते है कथा सुनाते है शनी देव कि कथा सुनाते है बोलिये शनी महराज की जै भक्त जनो सुरी भगवान के बड़े पुत्र श्री शनी महराज को कौन नहीं जानता तीनो लोकों में उनकी ख्याती फैली वी है आप किर्तिमान है तो आईए उनके धाम शिगनापुर की महिमा जानते है शिगनापुर जो धाम शनी का है वो बड़ा ही प्यारा है जग में जितने भी है तीरत ये उनसबसे न्यारा है आशाए जो कोई भी हिरदे में अपने लाता है शनी देव की चौखट से मन चाहावर वो पाता है मनो काम नाशनी सभी भक्तों की पूरी करते हैं जो भी मांगते शनी की चौखट पे सर अपना धरते हैं शनी देव के दर्शन को देवगण भी यहां पे आते हैं सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा करधान सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा करधान सोरे और छाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते हैं कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते हैं बोलिये शनी महराज की जय भक्त जनों शनी महराज बड़े ही दयालू है और अपने भक्त जनों पर सदै भी दया करते हैं वो कभी अन्याय बरदाश्ट नहीं करते इसलिए कहते हैं शनी की चौखट वो चौखट है जिस पर भाग सवरते हैं शनी की चौखट पर आकर मंगतों के दामन भरते हैं शनी के दर से आज तलक कोई भी खाली ना लोटा जिसने जो भी मांग लिया वो शनी देव से है पाया शनी कृपा से कितनों ही के हो गए है वारी न्यारे शनी कृपा से कितने घरों में फैल गए हैं उजियारे शनी ने जिस पे किरपा कर दी उसको ही सम्मान मिला शनी ने जिस पे किरपा कर दी उसका उपवन पूला फला दानी वरदानी है शनी जी देते वरदान सुना रहा हूँ कथा मैं उनकी सुनो लगा कर ज्याँ सोर और च्छाया के ये ललना शनी देव भगवाँ कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते हैं ओम शन शन शराय नमह भगतों अकसर देखा जाता है कि लोग शनी महाराज से भैवीत रहते हैं किन्तु ये धारना विलकुल मिथ्या है वो बड़े दयावान और न्याय संगत है सत्य कथन है ये मेरा तुम ध्यान से भगतों इसको सुनो रवी पुत्र तो मित्र है सबके इने तुम शत्रू मत समझो सज्जन प्राणियों को शन देवा कदापी नहीं सताते हैं लेकिन दुष्ट और पापी है जो सजा वो उनसे पाते हैं न्याय के अधिकारी है शनी बैठे है न्याय के आसन पर कुद्रश्टी पढ़ती है उनकी भगतों के वल दुरजन पर इसलिए तुम शनी देव को मित्र समझना ए भगतों शनी तुम्हारे शत्रू नहीं है इसका तुम विश्वास करो शनी को शत्र समझते है जो बड़े है वो नादान सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा कर ध्यान सुरे और चाया के ये ललना शनी देव भगवान सुरे और चाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते है शनी देव की कथा सुनाते है जै जै शनी महराज की जै शनी की जितनी भी प्रशंसा की जाए भगतों वो कम है इसमें कोई शनी महराज बहुत महान है तो आए शिर्धा परवक उनसे विंती करते हैं शनी की जितनी की जाए प्रशंसा कम है ऐ भगतों शन्का इसमें कोई नहीं के शनी महान है ऐ लोगों जिससे शनी हो जाए खुशिये उसको माला माल करे और अगर वो रूठ गए धनवान को भी कंगाल करें इसलिए तो शनी जी को खुश रखना बहुत जरूरी है शनी को खुश करने से हर एक आशा पूरी होती है आओ भक्तों मिल जुल के हम शनी जी का गुणगान करें शनी छबी को मन में बसा के शन जी का हम ध्यान करें हम पे भी हो जाएंगे फिर शन जी मेहरबान सुना रहा हूँ कथा मैं उनकी सुनो लगा कर जान सुर और छाया के ये ललना शनी देव भगवान सुर और छाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते है शनी देव की कथा सुनाते है जय जय शनी महराज की जय भक्तों कहते हैं के शनी महराज को जो काले चने काले उलद तेल काले वस्तरों का पहनावा उन्हे भोग में चढ़ाते हैं काले चने और काले उलद का भोग शनी को लगता है काले वस्तरों का पहनावा उनके तन पर सजता है शनीवार को भक्त ये चीजें अपने साथ मिलाते हैं और शधा से रवी पुत्र शनी देव को भोग लगाते हैं मंत्रों चारण करके तेला भिशे कराया जाता है पूजन की ये देख विधी शनी जी को भी हरशाता है नमन उन्हें फिर करके शीश नबाते हैं तब भक्त सभी आशिश देके उन्हें विदा करते हैं फिर महराज शनी शनी के पूजन का ए लोगों यही है विधी विधान सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा कर ध्यान सुना रहा हूं कथा मिलन की सुनो लगा कर ग्या सोरे और छाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते है कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते है और आएए भगतो महराज शनी की कृपाओं के साथ साथ उनके कुछ रोचक घटनाओं पर भी नजर डालते हैं एक बार ऐसा हुआ था आईए सुनते हैं क्या हुआ था बोली शनी महराज की जै माता लक्ष्मी और शनी देव में एक रोज विबाद हुआ लक्ष्मी बोली मैं हूँ बड़ी रवी पुत्र ये बोले मैं हूँ बड़ा माता लक्ष्मी बोले उठी मैं तुमसे अच्छी हूँ ऐ शनी शनी ये बोले हरी प्रिया से आप से अच्छी मेरी छवी अंत में नारद जिसे दोनों बोले आप ही बतलाओ हम दोनों में कौन बड़ा है आप हमें ये समझाओ नारद बोले मा तेरा आना सब को अच्छा लगता और शनी महराज का जाना सब के मन को भाता है अच्छा लगता जब शनी देवा करते हैं प्रस्पा सुना रहा हूँ कथा मैं उनकी सुनो लगा कर जान सुरे और छाया कि ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते हैं शनी देव कि कथा सुनाते हैं जै जै शनी महराज की जै हो भगतों प्रभू शनी महराज के कुरोध को कैसे शांत रखा जा सकता है अपने श्रधा से अपने भाव से आईए हम जानते हैं शनी की साढ़े साती से बचना है अगर तुमको भगतों फिर तो मेरी बात को मानो और तुम इतना काम करो तिन शनीवार का जब भी आए शनी के मंदिर जाना है तेल उड़द और काले वस्त्र का भोग शनी को लगाना है शनी कभी ना प्रोधित हो इस बात कभी रखना है ध्यान तभी शनी महराज से तुम पाओगे मन चाहा वरदान बात बताई है जो मैंने बात है वो बिलकुल सच्ची रवी पुत्र शनी देव की भगतों कुछ है ऐसी ही रीती जाने है संसार ये सारा जाने सगर जहान सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा कर ध्यान सुरे और छाया के ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते है शनी देव की कथा सुनाते है कथा सुनाते हैं शनी देव की कथा सुनाते हैं एक बार प्यार से कहिए शनी महराज की जै अंत में आईए भक्तों प्रभु शनी देव से हम ये मांगते हैं के हम पर कृपा करें और सब पर कृपा करें जै जै शनी देव महराज की जै आप के सेवादार हैं हम सब शनी जी ये विश्वास करें हम सेवादारों के सर पर अपनी दया का हाथ धरें आप यदि अपना ले हमको भवसागर हम तर जाएं जीवन की हर एक कठनाई से हम हस के गुजर जाएं आपकी कुद्रिष्टी न पड़े हम भक्त जनों पे शनी देवा अपनी कुद्रिष्टी से सदा ही हमको बचाए रखियेगा आजीवन आभार मनाएंगे हम आपका देव शनी जब तक सांसे रहेंगी करते रहेंगे हम सेवादारी आपकी सेवा करके मिलेगा हमको मान सम्मान सुना रहा हूं कथा मैं उनकी सुनो लगा कर ध्यान सुर और छाया के ये ललना शनी देव भगवान सोरे और छाया की ये ललना शनी देव भगवान कथा सुनाते है शनी देव की कथा सुनाते है कथा सुनाते है